दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Groww एप्लीकेशन की मदद से ऑप्शन चैन में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको Groww एप्लीकेशन में इस तरह से लॉगिन हो जाना है और लॉगिन हो जाने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको F&O का ऑप्शन मिलेगा। इसका मतलब होता है Future एंड ऑप्शन। अगर आपके में ये ऑप्शन इनेबल नहीं है तो आप इसको इनेबल कर लीजिएगा। इनेबल करने के बाद आप यहाँ पर सिंपली इस पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर ऑप्शन चैन में दो ऑप्शन मिलेगा, एक निफ्टी फिफ्टी का और दूसरा बैंक निफ्टी का। मेरा फेवरेट है निफ्टी फिफ्टी, आप चाहें तो बैंक निफ्टी में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी में करके दिखाऊंगा, तो सिंपली मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और इसके बाद आपका ये जो ऑप्शन चैन है वो ओपन हो जाएगा। सबसे पहले तो आपको ऑप्शन चैन को समझना होगा, अगर आप इसको नहीं समझेंगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखिए लेफ्ट साइड में जो है वो आपको कॉल प्राइस दिखा रहा है, ठीक है। यानी कि अगर आपको लगता है कि ये जो निफ्टी का जो प्राइस है, अभी निफ्टी का प्राइस कितना चल रहा है, सत्रह हज़ार अस्सी रुपये, ठीक है। अगर आपको लगता है कि सत्रह हज़ार अस्सी से ऊपर जाएगा, यानी कि सत्रह हज़ार एक सौ आएगा, सत्रह हज़ार डेढ़ सौ आएगा, दो सौ आएगा, अगर इसका प्राइस बढ़ेगा तो बढ़ेगा तो आपको कॉल ऑप्शन खरीदना है इधर का। और अगर आपको लगता है कि निफ्टी का जो प्राइस है वो घटने वाला है, कम होने वाला है, यानी कि सत्रह हज़ार अस्सी है और उससे कम होकर के सत्रह हज़ार पाँच पचास होगा, सत्रह हज़ार हो जाएगा, सोलह हज़ार नौ सौ पचास होगा, अगर कम होगा, अगर आपको ऐसा लगता है कि निफ्टी जो है वो नीचे गिरने वाला है तो आपको पुट ऑप्शन खरीदना चाहिए, ठीक है, इससे आपको प्रॉफिट होगा। और यहाँ पर देखने लायक बात है कि यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस आपको देखने को मिलता है, आप किस स्ट्राइक प्राइस पर किसी भी ऑप्शन को खरीदना चाहते हैं, कॉल या फिर पुट को। तो यहाँ पर मैं आपको सत्रह हज़ार चार सौ के ऊपर बाय करके दिखाऊंगा कॉल ऑप्शन, क्योंकि मुझे लगता है कि ये जो निफ्टी प्राइस है वो बढ़ने वाला है, ठीक है। अभी सत्रह हज़ार अठहत्तर रुपये सतहत्तर रुपये चल रहा है और ये फ्लक्चुएट कर रहा है क्योंकि अभी मार्केट ओपन है। आप यहाँ पर टाइमिंग देख सकते हो, बारह बज के छियालीस मिनट हो रहा है, यानी कि मार्केट ओपन है। तो यहाँ पर देखिए सत्रह हज़ार चार सौ का मैंने खरीदा हुआ है इसका कॉल ऑप्शन, और इसमें मैं आपको अभी प्रॉफिट दिखाऊंगा अपना। लगभग पंद्रह से बीस मिनट हुआ है और इसको मैंने ओपन बाय करके कितना प्रॉफिट अर्न किया है वो भी मैं आपको अभी लाइव दिखाऊंगा। सिंपली यहाँ पर ऊपर की तरफ देखेंगे तो आपको यहाँ पर जो एक्सपायरी डेट है वो देखने को मिल रहा है, सत्रह फरवरी, चौबीस फरवरी, तीन मार्च, दस मार्च। तो ये हर सप्ताह वीकली यहाँ पर एक्सपायरी होता है और मंथली भी आप चाहें तो खरीद सकते हैं, ठीक है ना। तो मैंने वीकली वाले में सत्रह फरवरी के लिए लिया हुआ है, आप चाहें तो चौबीस फेब के लिए भी ले सकते हैं। तो चौबीस फेब में आप देखेंगे तो यहाँ पर अलग अलग प्राइस मिलेगा, अलग अलग स्ट्राइक प्राइस के ऊपर। तीन फेब के लिए देखेंगे और जिसमें अगर ट्रेड नहीं हो रहा है उसको आप नहीं खरीद सकते। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सात अप्रैल के लिए देखें तो यहाँ पर जीरो परसेंट जीरो परसेंट दिख रहा है, यानी कि इसमें ट्रेडिंग नहीं हो रहा तो आप इसको नहीं बाय कर सकते, ठीक है ना। जिसमें ट्रेडिंग हो रहा है उसको ही आप बाय कर सकते हैं। तो मैंने सत्रह फेब के लिए सत्रह हज़ार चार सौ पर कॉल ऑप्शन बाय किया हुआ है, उसको भी मैं आपको दिखाऊंगा। और यहाँ पर आपने देख लिया कि ये जो एक्सपायरी है, एक्सपायरी से पहले पहले आपको इस शेयर को सेल करना होता है, या फिर आपने अगर सेल नहीं किया तो वो ऑटोमेटिक सेटलमेंट हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो प्राइस दिख रहा है वो आपका क्या है, प्रीमियम है, ठीक है। यानी कि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर सत्रह हज़ार एक सौ, सत्रह हज़ार एक सौ पचास है, जो भी प्राइस चल रहा है उसका प्रीमियम आपको पे करना होता है। और ये इसमें जो option trading में जो रिस्क है वो हंड्रेड परसेंट तक का हो सकता है, आपका पूरा का पूरा पैसा लॉस हो सकता है, डूब सकता है। जबकि प्रॉफिट का कोई लिमिट नहीं है, दो सौ, तीन सौ परसेंट, यानी कि कोई लिमिट नहीं है प्रॉफिट का। लॉस का लिमिट है, लॉस अधिकतम आपने जितना इन्वेस्ट किया है उतना ही लॉस हो सकता है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट तक, उससे ज़्यादा तो होगा नहीं। तो यहाँ पर ये प्रॉफिट होता है, ठीक है, ये बेनिफिट होता है ऑप्शन चेन में। लेकिन ऑप्शन चेन बहुत ज़्यादा रिस्की होता है, तो इसमें अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अपना रिस्क कैपेसिटी रिस्क कैपेसिटी समझना होगा और अपने रिस्क कैपेसिटी के हिसाब से इसमें इन्वेस्टमेंट करना होगा। तो मैंने अपने हिसाब से यहाँ पर थोड़ा सा बाय करके देखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर डैशबोर्ड में आ जाएंगे और डैशबोर्ड में आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं F&O पोजीशन में मैंने पोजीशन लिया हुआ है। निफ्टी सत्रह फेब के लिए लिया हुआ हूँ, ठीक है, सत्रह फेब के लिए निफ्टी फिफ्टी का लिया हुआ हूँ। कितना का, सत्रह हज़ार चार सौ का कॉल प्राइस है, ठीक है। अभी मार्केट प्राइस इसका कितना चल रहा है, उनतीस रुपये पंद्रह पैसे दस पैसे, ये फ्लक्चुएट कर रहा है। और यहाँ पर आप टोटल रिटर्न देखेंगे तो एक हज़ार सतासी नब्बे रुपये मुझे प्रॉफिट हो चुका है। क्वांटिटी इसमें मैंने पचास खरीदा हुआ है। निफ्टी फिफ्टी में मिनिमम क्वांटिटी आप पचास खरीद सकते हैं, दो क्वांटिटी अगर लेंगे तो आपको सौ खरीदना पड़ेगा। ये लॉट में यहाँ पर शेयर खरीदे और बेचे जाते हैं, ठीक है ना। अगर आप बैंक निफ्टी की बात करें तो उसमें पच्चीस क्वांटिटी मिनिमम खरीदना होता है, ठीक है। और यहाँ पर एवरेज प्राइस अगर आप मेरा देखेंगे तो सात रुपये साठ पैसे है, यानी कि सात रुपये में मैंने ख़रीदा है और तीस रुपये में मैं चाहूँ तो इसको अभी बेच सकता हूँ और ग्यारह सौ रुपये का प्रॉफिट अभी ले सकता हूँ। लेकिन मैं इसको वेट करूँगा, अभी और भी प्रॉफिट मुझे हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए ग्यारह हज़ार सॉरी ग्यारह सौ पैंतालीस रुपये, ये प्राइस धीरे धीरे बढ़ घट रहा है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करके आपको इसका पोजीशन डिटेल दिखा देता हूँ। तो पोजीशन डिटेल में मैं क्लिक करूँगा तो आप यहाँ पर देखेंगे पोजीशन डिटेल में मैंने बाय किया हुआ है तीन सौ अस्सी रुपये टोटल मैंने यहाँ पर इन्वेस्ट किया हुआ है। तीन सौ अस्सी रुपये इन्वेस्ट किया है, सात रुपये साठ पैसे के भाव में पचास क्वांटिटी है, ठीक है। अगर आपको पचास और सात दशमलव साठ को मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ अस्सी आएगा। इतना मैंने इन्वेस्ट किया है। अभी तक मैंने शेयर को सेल नहीं किया है, इसलिए सारा कुछ यहाँ पर जीरो जीरो दिखा रहा है। और यहाँ पर रिटर्न में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अभी मैंने इसको सेल नहीं किया, इसलिए यहाँ पर ज़ीरो दिख रहा है। बाकी यहाँ पर इसका जो एक्चुअल अभी प्राइस है, मतलब जो प्रॉफिट है, रिटर्न है, वो ग्यारह सौ अड़सठ पैंसठ रुपये ये फ्लक्चुएट कर रहा है। तो इतना मुझे प्रॉफिट हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना जल्दी जल्दी फ्लक्चुएट हो रहा है ऊपर नीचे। यहाँ पर प्रॉफिट जितना जिस हिसाब से होता है उस हिसाब से लॉस भी हो सकता है फास्टली। तो आपको यहाँ पर अपने रिस्क कैपेसिटी के हिसाब से यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहिए। ये थोड़ा रिस्की होता है, इसको बिना समझे आपको इस पर ट्रेडिंग नहीं करना चाहिए। बाकी और भी यहाँ पर मेरे वीडियोस देख सकते हैं मेरे चैनल पर, जिसमें मैंने option trading को और भी बेहतर तरीके से समझाने का प्रयास किया है। I hope कि इस वीडियो में आपको ये जो लाइव प्रूफ दिखाया मैंने और जो डेमो बताया वो आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।